दोस्तों, पिछले सालों की इनकम टैक्स के मुकाबले इस साल की इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप फाइल करने जाएंगे तो एक बहुत बड़ा बदलाव आपको देखने को मिल सकता है। इनकम टैक्स में हालांकि दो टैक्स रिजीम होती है, एक होती है Old Tax Regime और दूसरी हमारी है new tax regime. Financial year 22-23 की बात करें, उससे पहले की बात करें तो उस केस में आपकी Old Tax Regime जो है वो डिफॉल्ट मानी गई थी और इस डिफॉल्ट स्कीम से अगर आपको निकलना है यानी न्यू टैक्स रिजीम में आना है तो उसके लिए एक फॉर्म आपको फिलअप करना है जो है फॉर्म नंबर टेन आई ई। ये फॉर्म फिलअप करके Income Tax Return Filing की ड्यू डेट से पहले ये फॉर्म अगर आप जमा कर देते तो उस केस में आप न्यू टैक्स रिजीम को ऑप्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इस बार फाइनेंशियल ईयर 23-24 में यह बदलाव आया है कि अब आपके लिए Old Tax Regime नहीं बल्कि अब आपके लिए न्यू टैक्स रिजीम जो है वो डिफॉल्ट मानी जाएगी। और अगर आपको न्यू टैक्स रिजीम से बाहर निकलना है, ऑप्ट आउट करना है, Old Tax Regime को ऑप्ट इन करना है, तो उस केस में एक नया फॉर्म जारी किया गया है, फॉर्म नंबर टेन आई ई ए। पहले होता था फॉर्म नंबर टेन आई ई, अब आपको एक नया फॉर्म जारी किया गया। ये नया फॉर्म फिलअप करके आप Old Tax Regime में जो है वो जा सकते हैं, यानी न्यू टैक्स रिजीम से अब आप ऑप्ट आउट कर सकते हैं, जिसके लिए आईटीआर 1 और आईटीआर 4 दोनों के फॉर्म्स के अंदर आपको न्यू टैक्स रिजीम अब आपको डिफॉल्ट देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों, आपके लिए यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्या है फॉर्म टेन आई ई ए, इसकी क्या-क्या डिटेल होगी जो हमें फिलअप करनी होगी, इसके साथ क्या रूल जारी किया गया है जो बिजनेस पर्सन है, जो सैलरीड पर्सन है, किन लोगों को यह फॉर्म भरना मैंडेटरी होगा, क्या Income Tax Return Filing की ड्यू डेट से पहले पहले आपको यह फॉर्म भरना होगा, और अगर आप belated Income Tax Return file कर रहे हैं और बिफोर द ड्यू डेट ये फॉर्म नहीं भरते तो उस केस में क्या बीलेटेड Income Tax Return में आप Old Tax Regime में ऑप्ट कर पाएंगे, और किन वजह से टेन आई ई जो है वो बंद कर दिया गया है, यानी Old Tax Regime क्यों बंद कर दी गई है, न्यू टैक्स रिजीम के अंदर जो फॉर्म जारी किया है टेन आई ई ए ये क्यों यहां पर जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में भी हमें डिटेल में यहां पर जानकारी आपको देने वाले हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो जो है वो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो के अंदर हम फॉर्म नंबर टेन आई ई ए के बारे में बात करेंगे। यानी आपको Old Tax Regime में अगर जाना है, अगर Income Tax Return File करते हैं असेसमेंट ईयर 24-25 फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए, तो उस केस में आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है, ये डिटेल जानकारी हम आपको देंगे। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन रिगार्डिंग हमारे वीडियोस रेगुलरली मिलते रहे। आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को बिना देरी करते हुए।
दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं अपने आज के वीडियो को और बात करते हैं फॉर्म नंबर 10 आई ई के बारे में। क्यों ये फॉर्म लाया गया, क्या है ये फॉर्म, किन्हें जमा करना है, कब सबमिट करना है, कैसे करना है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों बजट 2023 के अंदर सरकार ने न्यू टैक्स रिजिम को जो है वो डिफॉल्ट कर दिया गया था, यानी न्यू टैक्स रिजिम आपके लिए डिफॉल्ट मानी जाएगी। लेकिन अगर किसी इंडिविजुअल या टैक्स पेयर को जो है Old Tax Regime ऑप्ट करनी है तो उसे एक प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, जो है form number 10 I E fill up करना होगा। इसकी कुछ डिटेल होगी, वो आपको फिलअप करनी होगी और ये फॉर्म आपको जमा करना होगा ताकि आप न्यू टैक्स रिजिम से Old Tax Regime में जा सके। ये आपके पास राइट होगा चॉइस करने का कि आप Old Tax Regime में जाना चाहते हैं या फिर आप न्यू टैक्स रिजिम में जाना चाहते हैं। इससे आप सरकार को यह भी बता रहे हैं कि आप कौन सी टैक्स रिजिम जो है वो सिलेक्ट कर रहे हैं। दोस्तों इंडिविजुअल जो बिजनेस पर्सन होंगे उन लोगों को mandatorily before filing income tax return ये फॉर्म जमा करना होगा। Income Tax Return की अगर ड्यू डेट चली जाती है तो उस केस में आप ये फॉर्म जमा नहीं कर पाएंगे, यानी आपके लिए न्यू टैक्स रिजिम ही डिफॉल्ट रहेगी। इसके अलावा अगर बात करें इसकी डिटेल की तो आपको पैन नंबर, असेसमेंट ईयर, आपका नाम और आपको यहां पर जो है ऑप्शन दिया जाएगा कि आपको ऑप्ट आउट करना है या फिर री एंटर करना है न्यू टैक्स रिजिम में, कौन सी डेट को करना है यह भी आपको बताना होगा इस फॉर्म के द्वारा। इस फॉर्म की जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी सरकार कलेक्ट करके, चाहे वो आपकी रिलेवेंट डेट हो या जो भी आपने चॉइस किया है old tax regime new tax regime choice किया है, तो इसको सरकार को जो है ये पता रहेगा, ट्रांसपेरेंसी रहेगी इस फॉर्म्स के रिगार्डिंग। ना ही सिर्फ जो टैक्स पेयर है जो टैक्स रिजिम को प्रेफरेंस करेंगे, बल्कि वो अप टू डेट भी रहेंगे इस रिकॉर्ड से। तो ध्यान रखिएगा, ये टैक्स रिजिम को अगर आपको ऑप्ट आउट करना है, न्यू टैक्स रिजिम को अगर आप ऑप्ट आउट करना है तो आपको फॉर्म नंबर 10 आई ई जो है वो फिलअप करना होगा। आइए दोस्तों अब बात करते हैं रूल की जिसके अंदर ये फॉर्म जारी किया गया है। रूल नंबर 21 ए जी ए, जिसके अंदर साफ-साफ ये कहा गया है कि अगर आपको ऑप्शन एक्सरसाइज करनी है, यानी सेक्शन 115 बी ए सी सबसेक्शन 6 के अंदर ऑप्ट आउट करना है, चाहे वो आप इंडिविजुअल हो, एच यू एफ हो, A O P, B O I, artificial judicial person, 1 अप्रैल 2024 से आपको अगर ऑप्ट आउट करना है यानी Old Tax Regime में जाना है तो उस केस में आपको फॉर्म नंबर 10 आई ई ए जमा करना होगा ऑन और बिफोर ड्यू डेट उन लोगों के लिए, यानी 31 जुलाई से पहले पहले आपको करना होगा अगर आपकी इनकम में बिजनेस इनकम आती है। बिजनेस पर्सन वालों के लिए 31 जुलाई आखिरी डेट होगी फॉर्म्स को ऑप्ट आउट करने के लिए, यानी 10 आई ई ए जमा करने के लिए। लेकिन अगर आप एक सैलरीड पर्सन है या बिजनेस पर्सन के अलावा अगर आपकी कोई अदर इनकम है तो उस केस में आप Income Tax Return में कभी भी इसका डिक्लेरेशन दे सकते हैं, जिसके लिए आपके पास ऑप्शन दिया जाएगा कि आपको न्यू टैक्स रिजिम आपकी डिफॉल्ट होगी, नो ऑप्शन रहेगा। अगर आपको स्विच ऑन करना है यानी ऑप्ट आउट करना है Old Tax Regime में तो आपको यस पर क्लिक करना होगा।
आपको फॉर्म टेन आई ई ए जो है वो सैलरीड या अदर बिजनेस पर्सन वालों को नहीं भरना है। इसके अलावा अगर विड्रॉल फैसिलिटी की बात करें, यानी ऑप्शन को आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको फॉर्म टेन आई ई के अंदर फैसिलिटी दी जाएगी। यानी section one one five B A C sub section six के अंदर अगर आप ऑप्ट आउट करना चाहते हैं तो उस केस में आपको फॉर्म में ही बताना होगा और आपको ये जो फॉर्म है वो इनकम टैक्स पोर्टल पर जाकर जमा करना होगा। आप डीएससी या ईवीसी के मोड दोनों से ही ये फॉर्म जमा कर सकते हैं। आइए अब जान लेते हैं इस फॉर्म के बारे में, इस फॉर्म को समझते हैं और इसी के साथ हम ये भी देखते हैं कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने से पहले हमें किन किन ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा, जिसके लिए आईटीआर 1, आईटीआर 4 जारी किया गया, नोटिफाइड कर दिया गया असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए, जिसके अंदर न्यू टैक्स रिजिम आपके लिए डिफॉल्ट कर दी गई है और ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल कर दिए गए हैं। तो आइए आ जाते हैं अब अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर।
तो फॉर्म टेन आई ई यहाँ पर रूल जो है वो twenty one A G A दिया गया है। एक्साइज करना है आपको ऑप्शन अगर one one five B A C subsection six, यानी आपको ऑप्ट आउट करना है न्यू टैक्स रिजिम और Old Tax Regime में जाना है तो ये फॉर्म आपको जमा करना होगा। अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं यानी फिर से आपको Old Tax Regime से आपको न्यू टैक्स रिजिम में आना है तो वो भी ऑप्शन इस फॉर्म के थ्रू आपको दिया जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना नाम यहां पर देना है, इसके बाद अपना पैन नंबर देना है, स्टेटस आपको लिखना है, आप इंडिविजुअल है या आप एचयूएफ है या एओपी है, बीओआई है, तो ये स्टेटस आपको देना है जिसके लिए कोड दिया गया है। क्या कोड होगा वो मैं आपको आगे बताऊंगा। आपको असेसमेंट ईयर सिलेक्ट करना है, कौन से असेसमेंट ईयर के लिए आप ये फॉर्म जो है वो फिलअप कर रहे हैं। अगर आप ऑप्ट आउट करते हैं या री एंटर करते हैं तो ये भी ऑप्शन आपको बताना होगा कि क्या आपको ऑप्ट आउट करना है स्कीम से, यानी न्यू टैक्स रिजिम से ऑप्ट आउट करके Old Tax Regime में आना है, या वापस री एंटर करना है, यानी आपने पहले Old Tax Regime ऑप्ट करी हुई थी, अब आपको न्यू टैक्स रिजिम में आना है, तो इसके लिए भी यह फॉर्म आप भर सकते हैं। अगर आपको री एंटर करना है तो उस केस में जिस दिन आपने ऑप्शन पहले एक्सरसाइज किया था उसकी डेट, कौन से असेसमेंट ईयर में पहली बार आपने इस ऑप्शन को एक्सरसाइज किया था, तो ये दोनों डिटेल आपको देनी होगी। इसके अलावा अगर आप आईएफसी रिलेटेड अगर यूनिट है तो उसकी भी डिटेल आप दे सकते हैं, आईएफसी रिलेटेड यूनिट है तो उसकी डिटेल यहां पर आप दे सकते हैं। इसके अलावा आप बात करते हैं अब अंडरटेकिंग की, तो यहां पर आपको पूरा अपना नाम, पैन नंबर और इसी के साथ अपना डेजिग्नेशन देना है। ये फिलअप करने के बाद आपको सिग्नेचर डेजिग्नेशन देने के बाद यहां पर आप नीचे देख सकते हैं स्टेटस के लिए यहां पर कोड्स दिए गए। अगर आप इंडिविजुअल है तो स्टेटस में आप एक डालिए, एचयूएफ है तो दो, एओपी है तो तीन, बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है तो उस केस में चार और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है तो उस केस में पांच। ध्यान रखिएगा कोऑपरेटिव सोसाइटी को अलाउड नहीं किया गया है। तो ये पूरा फॉर्म है जिसको आप फिलअप करके Old Tax Regime में जो है जा सकते हैं, यानी न्यू टैक्स रिजिम से ऑप्ट आउट होकर आप Old Tax Regime में जा सकते हैं और अगर आपको री एंटर वापस होना है इस स्कीम के अंदर तो वो भी आप कर सकते हैं।
आइए अब इनकम टैक्स रिटर्न फॉर्म में देख लेते हैं कैसे आपको इन ऑप्शन को सिलेक्ट करना होगा। अब इनकम टैक्स जो रिटर्न है यानी I T R one जो सैलरीड पर्सन है, असेसमेंट ईयर 24-25 के अंदर अगर आपको Old Tax Regime या न्यू टैक्स रिजिम ऑप्ट करनी है या ऑप्ट आउट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। तो यहाँ पर साफ-साफ दिया गया है पॉइंट नंबर ए ट्वेंटी के अंदर कि आपकी जो स्कीम है वो आपकी न्यू टैक्स रिजिम डिफॉल्ट होने वाली है। अगर आपको इसको ऑप्ट आउट करना है तो उस केस में आपको यस पर क्लिक करना होगा, अगर नहीं करना तो उस केस में आपका डिफॉल्ट नो रहने वाला है। यानी अगर आप न्यू टैक्स रिजिम से अगर Old Tax Regime में जाना चाहते हैं तो उस केस में आपको यस ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा। यानी आप एक्सरसाइज कर रहे हैं section one one five B A C subsection six option, यानी वो ऑप्ट आउट के लिए है, न्यू टैक्स रिजिम से बाहर निकलने के लिए। यहां पर ना ही कोई आपको टेन आई ई ए फॉर्म भरना है सैलरीड वालों के लिए या सैलरी के अलावा जिनकी सिर्फ बिजनेस इनकम नहीं है, जिन लोगों की बिजनेस इनकम नहीं है उन्हें कोई भी फॉर्म टेन आई ई ए नहीं भरना है। उन्हें सिर्फ इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते वक्त, चाहे बिफोर द ड्यू डेट कर रहे हैं या belated income tax return file कर रहे हैं, तो उन्हें ये ऑप्शन जो है यहाँ पर टिक मार्क करना होगा। आइए देखते हैं I T R four के अंदर आपको old tax regime new tax regime कैसे ऑप्ट इन ऑप्ट आउट करनी है, आइए देख लेते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ऑप्शन आपके लिए दिया जाएगा। आपको ऑप्ट आउट अगर करना है न्यू टैक्स रिजिम, यहां पर भी I T R four के अंदर आपकी न्यू टैक्स रिजिम डिफॉल्ट रहने वाली है। इसको ऑप्ट आउट करना चाहते हैं तो आपको यस पर क्लिक करना रहेगा, पर यह आपको within the due date opt out करना होगा। यानी जो भी ऑप्शन आपको एक्सरसाइज करना है वो with in the due date करना है, यानी 31 जुलाई से पहले पहले। अगर इसके बाद आप करेंगे तो उस केस में आपके लिए न्यू टैक्स रिजिम ही डिफॉल्ट होगी। दोस्तों जो लोग ये फॉर्म नहीं भरेंगे, टेन आई ई ए जो फॉर्म है वो अगर आप नहीं भरते तो उस केस में आप बिलेटेड इनकम टैक्स रिटर्न अगर फाइल करते हैं तो आपकी न्यू टैक्स रिजिम यहां पर डिफॉल्ट रहने वाली है। लेकिन अगर आप before the due date form file कर देते हैं, बिलेटेड रिटर्न फाइल करते हैं, तब आप जो है इनकम टैक्स रिटर्न जो है वो Old Tax Regime में जा सकते हैं, अदरवाइज आप नहीं जा पाएंगे। तो यह ऑप्शन यहां पर दिया जाएगा। इसके अलावा आप अगर बियॉन्ड द ड्यू डेट करते हैं तो उस केस में आपको किस समय क्या एक्नॉलेजमेंट नंबर होगा फॉर्म का और उसकी डेट क्या होगी वो भी आपको देना होगा। With in the due date करते हैं या बियॉन्ड द ड्यू डेट करते हैं आपको ये डिटेल देनी होगी, फॉर्म की डिटेल देनी होगी और फॉर्म आपको before the due date exercise करना होगा।
दोस्तों आइए अब बात करते हैं बिलेटेड इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप फाइल करते हैं तो क्या आप Old Tax Regime में ऑप्ट कर सकते हैं, आइए जान लेते हैं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, अगर आप एक सैलरीड पर्सन है तो उस केस में चाहे आप ड्यू डेट से पहले या ड्यू डेट के बाद अगर इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, यानी 31 जुलाई से पहले अगर फाइल करते हैं या 31 जुलाई के बाद इकतीस दिसंबर तक, 31 दिसंबर तक अगर आप अपने इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते क्यों ना है, यानी बिलेटेड इनकम टैक्स रिटर्न अगर आप फाइल कर रहे हैं 1 अगस्त से लेकर 31 दिसंबर तक, तो उस केस में आप कभी भी ये ऑप्ट आउट कर सकते हैं न्यू टैक्स रिजिम से Old Tax Regime, यानी कभी भी आप जो है डिक्लेरेशन दे सकते हैं, यानी इनकम टैक्स रिटर्न जब आप फाइल करेंगे तब आप बता सकते हैं कि आपको कौन सा ऑप्शन सिलेक्ट करना है। लेकिन अगर आप बात करें बिजनेस पर्सन वालों के लिए तो उनके लिए रिस्ट्रिक्शन रखा गया है। 31 जुलाई से पहले पहले आपको फॉर्म जो है वो फिलअप करना होगा, फॉर्म नंबर 10 आई ई ए। अगर आप ये जमा नहीं करते और अगर आप बिलेटेड income tax return file करते हैं तो उस केस में आप Old Tax Regime ऑप्ट नहीं कर पाएंगे, यानी आपको फोर्सफुली न्यू टैक्स रिजिम में ही जाना होगा। अगर आपने कोई डिडक्शन लेके रखे हैं, एग्जम्पशन किए, कुछ इन्वेस्टमेंट किया है, तो ये सभी आपको नहीं मिलेंगे अगर आपने ये फॉर्म जमा नहीं किया। तो एक गलती से आपको जो है भारी टैक्स लायबिलिटी आ सकती है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप बिजनेस पर्सन है तो 31 जुलाई से पहले पहले आप फॉर्म जमा कर दें। उसके बाद अगर आप चाहें बिलेटेड इनकम टैक्स रिटर्न भरना तो आप भर सकते हैं, लेकिन 31 जुलाई के बाद अगर आप ये फॉर्म जमा करते या नहीं जमा करते तो उस केस में आपको न्यू टैक्स रिजिम में ही रहना होगा, क्योंकि न्यू टैक्स रिजिम आपके लिए जो है वो डिफॉल्ट मानी जाएगी और Old Tax Regime में आप ऑप्ट आउट नहीं कर पाएंगे। दोस्तों आइए अब बात करते हैं क्यों फॉर्म 10 आई ई जो है वो डिसकंटिन्यू यानी बंद कर दिया गया। दोस्तों फॉर्म 10 आई ई उन लोगों के लिए होता है जो tax payer new tax regime को ऑप्ट करना चाहते थे, यानी फाइनेंशियल ईयर 22-23 तक आप फॉर्म नंबर 10 आई ई जमा करके Old Tax Regime से न्यू टैक्स रिजिम में ऑप्ट कर सकते थे, क्योंकि आपकी Old Tax Regime default tax regime थी। लेकिन बजट 2023 के अंदर न्यू टैक्स रिजिम को डिफॉल्ट कर दिया गया, जिस वजह से इस फॉर्म को डिसकंटिन्यू कर दिया गया यानी बंद कर दिया गया। अब आपको न्यू टैक्स रिजिम आपकी डिफॉल्ट है तो आपको उसमें से ऑप्ट आउट करना है और Old Tax Regime में वापस जाना है, तो उस केस में एक नया फॉर्म जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया है, जो है फॉर्म 10 आई ई ए। इसी कारण की वजह से जो है वो फॉर्म 10 आई ई जो है वो बंद कर दिया गया, क्योंकि अब न्यू टैक्स रिजिम खुद से ही डिफॉल्ट हो गई है तो उस फॉर्म की जरूरत ही नहीं है। और अब आपको जो है नया फॉर्म Old Tax Regime के लिए जमा करना होगा, उसके बाद ही आप ऑप्ट आउट कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हमने जाना कि अगर आप Old Tax Regime में जाना चाहेंगे तो उस केस में आपको ये फॉर्म 10 आई ई ए जमा करना होगा बिफोर द ड्यू डेट. अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो उस केस में आपकी न्यू टैक्स रिजिम ही डिफॉल्ट हो जाएगी। फाइनेंशियल ईयर 23-24 यानी असेसमेंट ईयर 24-25 के इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने से पहले इस फॉर्म के बारे में जरूर जान लीजिएगा और इस फॉर्म की क्या-क्या डिटेल है जो हमने आपको डिटेल में डिस्कस कर दिया। इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट है, क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा ताकि और लोगों तक इसकी जानकारी पहुंच सके। वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। धन्यवाद।